ये कहानी है रीडिया नाम के किंगडम की, जहाँ के किंग जिसका नाम गोथे था, उसे लगता था कि मॉडर्न टेक्नोलॉजी से ही ह्यूमंस का डेवलपमेंट हो सकता है। विचेस जो कि ह्यूमन के बीच में मदद करने के लिए उनके साथ रहा करती थी, वो भी इस मॉडर्न टेक्नोलॉजी के खिलाफ थी। इसलिए किंग गोथे अपने किंगडम के सभी लोगों को विचेस के खिलाफ भड़काता है और इसके बाद वो उन सारी विचेस को बेरहमी से मार डालता है। कहानी की शुरुआत में हमें मेन कैरेक्टर जिसका नाम एडोनिस है, उसे उसकी मास्टर क्लोई के साथ एक रेगिस्तान में दिखाया जाता है, जहाँ पर वो लोग मस्ती मज़ाक कर रहे होते हैं। तभी उन लोगों को कैपिटल में टेलीपोर्ट कर दिया जाता है, जहाँ पर कैपिटल के सारे लोग जमा हुए होते हैं और वहाँ का एम्परर एक लंबी चौड़ी स्पीच देता है कि अब हमें विचेस की ज़रूरत नहीं है, हमारे लिए टेक्नोलॉजी ही सब कुछ है और भी बहुत कुछ वो विचेस के खिलाफ बोलता है। स्पीच खत्म होते ही एडोनिस और क्लोई वहाँ पर सब लोगों के सामने पहुँच जाते हैं। तब क्लोई एम्परर पे भड़क जाती है क्योंकि उसी ने सारे विचेस को मारा होता है और अब वो उसे भी मारने की सोच रहा है। पर तभी क्लोई अपना मैजिक एक्टिवेट करती है और एम्परर को धमकाने लगती है। ठीक उसी समय उसका कास्ट किया हुआ मैजिक कैंसिल हो जाता है क्योंकि किंगडम के साइंटिस्ट ने एक ऐसी मशीन बना ली होती है जिसकी मदद से कोई भी मैजिक को काटा जा सकता है और उसी की वजह से क्लोई का मैजिक भी खत्म हो जाता है। तभी एम्परर क्लोई के पास आता है और उसके कपड़े फाड़ देता है और कहता है कि तुम विचेस अब हमारे किसी काम की नहीं हो और उन सबको अब मरना होगा। तब एडोनिस पीछे से चिल्ला रहा होता है कि मेरा इंतजार करना क्लोई, मैं आ रहा हूँ। उसके बाद एम्परर एडोनिस को मारने का हुक्म देता है। क्लोई एडोनिस को बचा लेती है ये कहकर कि उसे मैंने किडनैप करके मेरे स्लेव की तरह रखा था, वो निर्दोष है, मैं आपसे भीख मांगती हूँ कि उसे कुछ मत कीजिए, उसकी कोई गलती नहीं है। ये सब सुनकर एडोनिस की आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो कहता है कि ये सब कुछ मायने नहीं रखता, मैं वैसे भी इन सब लोगों को मार डालूंगा। तभी एम्परर क्लोई को मार देता है और उसके गार्ड क्लोई की बॉडी को बंदूकों से छल्ली कर देते हैं, जो सीन देखने में बहुत ही ब्रूटल है। एडोनिस चीखता रहता है पर वो गार्ड्स नहीं रुकते। आप लोग इससे अंदाजा लगा ही सकते हो कि ये स्टोरी का रिवेंज कितना बैडास होने वाला है। बैक टू द स्टोरी, उसके बाद तो भाई बहुत ही गंदा सीन होता है। क्लोई का सर एडोनिस के सामने लग करके सब लोगों को दिखाया जाता है, जिस चीज को देखकर सब लोग बहुत ही खुश हो जाते हैं, पर एडोनिस अंदर से पूरा टूट जाता है। उसके बाद हमें दस साल बाद का सीन दिखाया जाता है। एक प्रिजन में बहुत सारे कैदियों को कैद करके रखा गया होता है। उनमें से एक का नाम डोरोको होता है, जो कि एक बहुत ही अच्छी लड़की होती है और सबका अच्छा ही सोचती है। तभी वहां पर कुछ गार्ड्स आ जाते हैं और नंबर दो सौ अट्ठारह को बुलाते हैं। तभी एक लड़की बताती है कि जो भी वहां गया है वो आज तक लौट के नहीं आया और ये चौथे नंबर का है। तभी डोरोको अपनी दोस्त का नंबर खुद से स्विच कर लेती है और उन गार्ड्स के साथ चले जाती है। वो लोग उसे उनके चीफ के पास ले जाते हैं और उसकी फोटो क्लिक करके हेडक्वार्टर में भेज देते हैं। उसी वक्त डोरोको उस चीफ का हाथ काट लेती है और उसका फोन लेकर भाग जाती है। भागते हुए वो कमांड देती है कि सारे लॉक्स को खोल दिया जाए, पर फोन को कमांड एक ही वॉइस दे सकती थी जो कि थी चीफ की। तभी एक फनी सीन होता है और डोरोको जो है वो चीफ की कॉपी करने लगती है और ये तरीका जो है काम भी करता है। तब डोरोको सबको भागने को कहती है और सब लोग वहां से भाग जाते हैं। उसके बाद वो एक सीक्रेट डोर को ओपन करती है जिसके अंदर हमारा मेन कैरेक्टर एडोनिस दस सालों से बंद था। जब डोर ओपन होता है तब हम एडोनिस को देखते हैं जो जंजीरों में बंधा हुआ होता है, पर वो बहुत ही गुस्से से सारी जंजीरों को तोड़ देता है, जिसको देखकर वहां के गार्ड्स की फट के चौतीस हो चुकी होती है। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें हेडक्वार्टर का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर एक कैप्टन अपने डायरेक्टर को रिपोर्ट दे रहा होता है और पूछता है कि आगे क्या करना है। तब डायरेक्टर उसे कैंप में जाकर सारी रिपोर्ट देने को कहता है। तब वो बंदा वहां से चले जाता है।
उसके बाद हमें एक उसी कैंप का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर एक एसएस रैंक का पेन जिसे मैजिक किया जा सकता है, वो चोरी हो चुका होता है, जिसे देखकर चीफ के पसीने छूटने लगते हैं और वो कहने लगता है कि अगर ये बात ऊपर तक पता चल गई कि एसएस रैंक का वेपन चोरी हो चुका है, वो भी सेफेस्ट ब्लॉक से, तब तो वो लोग हमें मार देंगे। इसके बाद हम एडोनिस को देखते हैं, जो कि एक बिल्डिंग के ऊपर बैठा है और पेन को ध्यान से देख रहा है। उसके बाद वो एक समनिंग मैजिक यूज़ करता है और गन से बुलेट बिल्डिंग की तरफ़ फायर कर देता है। और हम देखते हैं कि वो बुलेट पूरी बिल्डिंग को तबाह कर देती है। ये बात कैप्टन जो कि कैंप साइड में था, उसे भी पता चल जाती है और वो चीफ और उसके गार्ड्स को मार के उसकी तरफ़ बढ़ जाता है। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है। डोरो को बिल्डिंग को तबाह होते देख सोचती है कि यह सब उसी की वजह से हुआ है। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हम एडोनिस को देखते हैं कि जो किसी टीम में चलते हुए सोच रहा है कि अगर क्लो इधर होती तो पक्का कहती कि रिवेंज लेने से मैं वापस नहीं आऊँगी, तुम आगे बढ़ो और पीसफुली लाइफ काटो। और फिर वो हल्का सा मुस्कुराने लगता है। उसके बारे में सोच वो मुस्कुराता है। सर्ज भाई दर्द के बीच में लड़का हंस सकता है, ये इससे प्रूफ हो गया। उसे हंसता हुआ देखकर एक कपल उल्टी सीधी बातें बोलने लगते हैं और वहाँ से चले जाते हैं। उसके बाद भाई बदले की आग में जलता हुआ एडोनिस एक स्टैचू को समन कर देता है और फिर क्या था, तबाही शुरू हो जाती है। एडोनिस खुद उस स्टैचू के हाथ पर खड़ा हो जाता है और उसे कंट्रोल करने लगता है और चारों तरफ़ तबाही मचाने लगता है और फिर वो सीधे कासल की तरफ़ बढ़ता है, जहाँ पर हेडक्वार्टर में पता चल जाता है कि कोई अनजाना स्टैचू शहरों के बीचों बीच से निकलकर तबाही मचा रहा है। अब हम डायरेक्टर को देखते हैं जो कि अपने ट्रूप्स को मंगाने की बात कर रहा है, जो एयर और ग्राउंड दोनों तरफ़ से अटैक करके टारगेट को डाउन कर दें। उसी के साथ डायरेक्टर ऑर्डर देता है कि जल्दी से मैजिक सप्रेशन डिवाइस को निकालो। उसके बाद वो कहते हैं कि हमने उस डिवाइस को दस सालों से इस्तेमाल नहीं किया और हमें पता नहीं कि वो काम करेगा भी या नहीं। और फिर हम एडोनिस को देखते हैं जो वहाँ के सारे लोगों को बिना किसी भेदभाव के भून देता है। और ये सीन सच में बहुत ही अलग लेवल पर होता है। उसके बाद हमारा एडोनिस जो है, वो एकदम से रोने लगता है और पूछता है कि जो खुशी मुझे चाहिए, वो मिल क्यों नहीं रही है। और फिर एयर ट्रूप जो थे, वो सब एडोनिस के ऊपर हमला कर देते हैं और एडोनिस को नीचे गिरा देते हैं। पर अभी भी उसे हराने के लिए वो सब काफ़ी नहीं था। नीचे डोरो को लोगों की मदद कर रही होती है और उन्हें सेफ़ जगह लेकर छोड़ रही होती है। उसके बाद हमारा सीन शिफ्ट होता है और हमें कासल की तरफ़ दिखाया जाता है, जहाँ पर एम्परर बीमार होकर लेटा होता है और क्वीन उसकी साइड में बैठी होती है और वो लोग लवी डवी मोमेंट शेयर करते हैं। किंग खुद को अपने गुनाहों के लिए कोस रहा होता है, पर क्वीन उसे समझा रही होती है और फिर से हम एडोनिस को देखते हैं। वो सभी सोल्जर्स को चुन चुन के मार रहा होता है और तभी वहाँ डोरोको आ जाती है और एडोनिस को कहती है कि इनोसेंट लोगों को छोड़ दो। और फिर तो भाई एडोनिस जो लोग बनाकर कहता है, तब तो डोरोको के भी पसीने छूट जाते हैं। एडोनिस कहता है कि इनोसेंट, ये सब मेरे क्लोई के कातिल हैं और इन सबको तो मरना होगा। पर फिर जो डोरोको कहती है उससे एडोनिस हक्का बक्का रह जाता है। वो कहती है कि हम क्लोई को वापस ला सकते हैं, पर उसके लिए हमें तुम्हारी मदद चाहिए। तभी अचानक डोरोको को एक स्नाइपर लड़की शूट कर देती है और डोरोको की वही मौत हो जाती है। अब हमें डोरोको का पास दिखाया जाता है, जहाँ पर ह्यूमंस ने विचेस की पावर्स को सप्रेस करके सब विचेस को मार दिया होता है। उसके बाद हम प्रेजेंट का सीन देखते हैं, जहाँ पर डोरोको को सब लोग गोलियों से छल्ली कर देते हैं और एडोनिस कुछ नहीं कर पाता। डोरोको के मरने के बाद एडोनिस सारे गार्ड्स को जो फायरिंग कर रहे होते हैं, उन्हें उन्हीं की बुलेट से खत्म कर देता है और बहुत ही कूल तरीके से आगे बढ़ता है। जो स्नाइपर होती है वो फिर से एडोनिस के ऊपर एम करके फायर कर देती है, पर एडोनिस उस गोली को वहीं रोक देता है और उसका साइज़ बड़ा करके उसी स्नाइपर गर्ल की तरफ़ भेज देता है, जिससे स्नाइपर गर्ल का काम तमाम हो जाता है। अगले सीन में अडोनिस कहता है कि वो पूरी ह्यूमैनिटी को मिटा देगा। और ये सब देखकर डायरेक्टर कहता है कि युकी, अब सब तुम्हारे हाथों में है। उसके बाद हम युकी का सीन देखते हैं, जो उसी मैजिक सप्रेशन डिवाइस के पास होती है और उसे स्टार्ट करने को कहती है। पर तभी वहाँ उस किंगडम के साइंटिस्ट आ जाते हैं और उस डिवाइस को ऑन करने से रोक देते हैं। ये कहकर कि अगर हमने ये डिवाइस ऑन की तो वो दवाई फिर आ जाएगी, जिसका नाम है सेल्यूलर डिसफंक्शन डिज़ीज़। इसी की वजह से बहुत सारे लोग मारे गए थे। वो कहती है कि अब एम्परर की क्या हालत है, जो हर वक्त उसी डिवाइस के पास रहा करते थे। डायरेक्टर को एम्परर की बीमारी का पता भी चल जाता है। तब साइंटिस्ट गर्ल यूकी का फ़ोन उसे वापस लौटा देती है। यूकी भागते हुए जाती है और उस डिवाइस को ऑन कर देती है और उसी के साथ एडोनिस के पास जो मैजिकल लेयर बना हुआ था, वो हट जाता है और एडोनिस भी कंफ्यूज हो जाता है कि ये क्या हो गया। तभी मौका देखकर सारे सोल्जर एडोनिस की तरफ़ बढ़ने लगते हैं। और उन्हीं के बीच से एक फीमेल सोल्जर आगे आती है और एडोनिस के नज़दीक जाती है। उसी वक्त ऊपर से एक बिल्डिंग उन लोगों के ऊपर गिर जाती है और एडोनिस अपनी डेथ एक्सेप्ट कर लेता है और फिर वो लड़की अपनी गन के टॉप में जो चाकू होता है उसे एडोनिस का गला काट देती है और फिर सबके सामने लेकर जाती है, जिसे देखकर सब लोग खुश हो जाते हैं। अब ये क्या हुआ गाइस, हमारा कैरेक्टर इतनी जल्दी कैसे मर गया? उसके बाद हम एम्परर को देखते हैं जो कि मरने की हालत में होता है, पर फिर भी वो एक स्पीच देता है कि हमने गॉड्स को खत्म कर दिया है और हमारा नेशन ही खुद एक गॉड है। और ये सब न्यूज़ एक लड़की अपनी क्लास में बैठकर देख रही होती है। वो लड़की अपने बॉयफ्रेंड की ग्रेव में जाती है और श्रद्धांजलि देते हुए उससे माफ़ी मांगती है कि वो उसे बचा नहीं पाई और वहाँ से भाग गई। तभी उस लड़के के पीछे इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो का चीफ आ जाता है और उस लड़की को पकड़ने को कहता है, जिसके फ़ोन में एडोनिस की पिक्चर होती है। अब सीन शिफ्ट होता है और हमें इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर को दिखाया जाता है, जो एडोनिस की बॉडी को एग्जामिन कर रही होती है और एक कंक्लूजन पर आती है कि वो बॉडी नकली है। तभी हम एडोनिस को देखते हैं जो अपनी आँख खोलता है और उसे पता नहीं होता कि वो कहाँ पे है। मुझे तो लग ही रहा था कुछ तो गड़बड़ है। आखिरकार मेन कैरेक्टर ऐसे कैसे मर सकता है? एडोनिस एक अनजान जगह पर है और दर्द से तड़प रहा है। तभी वहाँ विचेस की क्वीन आती है और एडोनिस के सर पर हाथ रखकर उसे ठीक कर देती है। अब हम पास्ट का सीन देखते हैं कि कैसे उस सोल्जर ने एडोनिस को रिवाइव करके कहीं दूर टेलीपोर्ट कर दिया। अब हम प्रेजेंट के सीन में देखते हैं कि एडोनिस इमोशनल हो गया है। तभी विचेस की क्वीन एडोनिस को गले लगाकर कहती है कि थैंक यू, तुमने क्लोई के लिए और हमारे लिए बहुत कुछ किया है। एडोनिस गुस्से से पूछता है कि तुम लोग कौन हो और मैं कहाँ हूँ। फिर क्वीन कहती है कि तुम अभी किंगडम ऑफ विचेस में हो। उसके बाद हमें विचेस और एडोनिस को बात करते हुए दिखाया जाता है, जहाँ पर वो लोग क्लोई के बारे में बात कर रहे होते हैं। उसके बाद क्वीन एडोनिस को उसका पेन वापस कर देती है और कहती है कि तुम अभी आउटर स्पेस में हो, जहाँ ह्यूमंस कभी पहुँच नहीं पाते, जिसका नाम है लूना मीलिया, जहाँ पर सारी विचेस जो मर चुकी है उनके ग्रेव मौजूद है। उसके बाद क्वीन एडोनिस को ट्री ऑफ द लाइफ के पास लेकर जाती है, जिसकी मदद से वो लोग क्लोई को जिंदा कर सकते थे। पर उसके लिए उन्हें एडोनिस की मदद चाहिए, क्योंकि अगर किसी को जिंदा करना है तो उन्हें उन लोगों की मेमोरीज चाहिए होती हैं जो सीड्स की तरह वर्क करती है। वो कहती है जब तुम रेडी हो जाओ तो मुझे बता देना। इतना कहकर क्वीन वहाँ से चले जाती है और एडोनिस वहीं पर लेट जाता है।
और कंटिन्यूसली क्लोए के बारे में सोच रहा होता है। तभी एना वहाँ पर आ जाती है और एडोनिस की साइड में अपना पैर रखकर कहती है कि तुम ह्यूमंस बहुत सेल्फिश हो, तुम्हारी वजह से मेरी दोस्त डोरो को भी मारी गई। तब एडोनिस बोलता है कि मैं क्या कर सकता हूँ, ये सब तो तुम्हारा प्लान है ना, क्लोए को ज़िंदा करके ह्यूमंस को डिस्ट्रॉय करना। अब हमें पास का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर डोरो को एडोनिस को कह रही होती है कि क्लोए के रिवाइव होते ही तुम लोग उस एरिया से भाग जाना, वरना वो लोग क्लोए और तुम्हारा यूज़ करेंगे मैनकाइंड को तबाह करने के लिए। अब एना कहती है कि अगर तुम्हें ये सब पता है तो प्लीज़ हमारी मदद करो, वरना हम सब खत्म हो जाएँगे। तब एडोनिस बहुत ही बैडास तरीके से कहता है कि मैं वैसा ही करूँगा जैसा क्लोए मुझसे कहेगी, और अगर क्लोए ने विचेस को ख़त्म करने को कहा तो मैं सारी विचेस को ही ख़त्म कर दूँगा। इस वक्त एडोनिस के फेस में जो एक्सप्रेशन थे वो बहुत ही अलग लेवल पर थे, जिसे आप तो देख ही सकते हो। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें कुछ विचेस को दिखाया जाता है जो लोग रिचुअल परफॉर्म करने के लिए रेडी होते हैं, और फिर क्वीन एडोनिस को आगे जाकर अपनी मेमोरी को यूज़ करके मैजिक करने को कहती है और एडोनिस समनिंग मैजिक का यूज़ करते हुए अपने सारे हैप्पी मोमेंट्स को सीट के अंदर डाल देता है। और हमें एक शॉकिंग चीज़ देखने को मिलती है कि एडोनिस क्लोए को नहीं डोरोको को समन कर देता है, और ये देखकर सब लोग शॉक हो जाते हैं। जब डोरोको समन होती है तब क्वीन पूछती है कि अब क्लोए का क्या होगा, हमने हमारी सारी ताकत तुम्हें दे दी, अब क्लोए को कैसे रिवाइव करेंगे। अब क्वीन डोरोको से पूछती है कि क्या तुमने एडोनिस को कुछ बताया। तभी एडोनिस कहता है कि तुम सब लोग चुप हो जाओ, ये मेरा डिसीजन था, डोरोको ने मुझे रिडिया में बचाया था और मैंने उसे अब रिवाइव कर दिया, हिसाब बराबर। उसके बाद एडोनिस अपने अंदर से एक चिप निकाल कर उसकी लाइफ को ट्री की तरफ फेंक देता है और एक बड़े धमाके के साथ वो ट्री जल जाता है। उसके बाद वहाँ पर एक अजीब सी चीज़ होती है, वहाँ पर डायरेक्टर की वॉइस सुनाई देती है जो कहता है मुझे तो यकीन ही नहीं होता कि इतने सारे विचेस अभी भी जिंदा हैं। और फिर देखते ही देखते बहुत सारे सोल्जर वहाँ पर आ जाते हैं और वो भी फुली लोडेड। उसके बाद एक ब्लडी बैटल शुरू होती है जहाँ पर सब लोग एक दूसरे को मारना शुरू कर देते हैं। विचेस पॉइजनस एनिमल्स को समन करती है और ह्यूमंस को मारने लगती है। उसके बाद हमारी क्वीन एक ही बार में सारे ह्यूमंस को एक ही जगह में हवा में उड़ाकर सब लोगों को एक साथ मार देती है। ये सीन बहुत ही ब्रूटल होता है और चारों तरफ खून की बारिश होती है। तभी वहाँ पर और भी ज़्यादा सोल्जर आ जाते हैं और सारी विचेस को मार देते हैं। ये देखकर क्वीन सदमे में चले जाती है। ये सारी बैटल रीडिया में लाइव चल रही होती है, जहाँ पर हाई कमांडर्स डायरेक्टर बैठकर बातें कर रहे होते हैं कि इतनी सारी विचेस जिंदा कैसे है। अब हम पास में देखते हैं कि कैसे विचेस भाग चुकी होती हैं और ह्यूमंस की टेक्नोलॉजी यूज करके कॉलोनी बसा लेती हैं। अब सीन शिफ्ट होता है। उसके बाद हमें डायरेक्टर और एडोनिस की फाइट दिखाई जाती है, जिसमें डायरेक्टर अपनी फुल पोटेंशियल यूज करता है और एडोनिस के हमले से बचते हुए और एडोनिस को खींचकर एक मुक्का मारता है और एक ही स्लैश के साथ सारी विचेस को बीच में से आधा काट देता है। पर एना अपने आप को कुर्बान करके डोरो की जान बचा लेती है। अब आप लोगों को पता चलेगा कि मैंने क्यों से एक ब्लडी बैटल कहा था। हम लोग देख सकते हैं कैसे वहाँ पर पूरा लेक बन चुका है, चारों तरफ हर तरफ खून और कटे हुए बॉडी पार्ट्स। दूसरी तरफ एडोनिस और डायरेक्टर की लड़ाई चल रही होती है। एडोनिस अपने आर्मर को पहन के काफ़ी खतरनाक हमला करता है, फिर भी डायरेक्टर खुद को बचा कर एडोनिस को अपनी टूटी हुई सॉर्ड को ठीक करते हुए बहुत ही खतरनाक स्लैश मारता है। तभी सीन शिफ्ट होता है और हमें बची हुई विचेस को देखते हैं।
जो बाकी विचेस को फालतू का मोटिवेशन दे रही थी, पर बेचारी वो भी मर गई।
डायरेक्टर अपनी फुल पोटेंशियल का यूज़ करता है और एक खतरनाक टोरेंडो को समन करता है। और उसी के बीच से एक जोरदार हमला शॉट से करता है और वो हमला सीधा एडोनिस के शरीर के आर पार हो जाता है और एडोनिस हवा में उड़ जाता है। तब डायरेक्टर को लगता है कि वो जीत गया और उसी वक्त एडोनिस एक और मैजिक यूज़ करता है और एक बहुत ही बड़ी शॉट को समन करता है और वो शॉट डायरेक्टर का हाथ काटते हुए गायब हो जाती है और उस हमले को देखकर डायरेक्टर शॉक हो जाता है और अपनी ब्लीडिंग को रोकने के लिए अपने सूट का इस्तेमाल करता है और एडोनिस को मारने के लिए आगे बढ़ता है।
अब हम यहाँ देखते हैं कि बाकी विचेस अपनी लाइफ के लिए सोल्जर से भीख मांग रही थी, पर वो सोल्जर्स उनके कनपट्टी में गोली भर देते हैं।
तभी डोरो को उठती है और अपना लव मैजिक यूज़ करती है और सब लोगों को रोक लेती है और डायरेक्टर के पीछे जाके पीस के लिए दोस्ती का हाथ आगे बढ़ाती है। पर तभी डायरेक्टर डोरोको के ऊपर चढ़ के उसके मुँह पर मुक्कों की बारिश कर देता है और उसे नॉनस्टॉप मारता ही रहता है। वो अपना जितना भी गुस्सा होता है, सब कुछ निकाल देता है और कहता है कि तुम सबकी वजह से मेरी बहन बहुत बुरी हालत में है। तभी डोरो को ऐसी बात कहती है जिससे डायरेक्टर फ्रीज हो जाता है। वो कहती है, तुमने भी बहुत सारे लोगों को मारा है, दस साल पहले भी और आज भी। डायरेक्टर को एक फ्लैशबैक आता है और वो उसी टाइम पर होता है जब उसे एक विच पालती थी। तभी एडोनिस अपनी तलवार से डायरेक्टर का सर धड़ से अलग कर देता है और कहता है कि डोरो को तुम्हारी पावर बहुत ही खतरनाक है। चलो हम दोनों मिलके सारी ह्यूमैनिटी को ख़त्म कर देते हैं। उसके बाद हमें कैपिटल का सीन दिखाया जाता है, जहाँ पर एम्परर सबसे वॉर की इंफॉर्मेशन निकाल रहा होता है और उसका सोल्जर कहता है कि हमारा कनेक्शन सबसे कट चुका है, पर मैं इतना कह सकता हूँ कि हम लोग जीत रहे हैं। इतना सुनते ही एम्परर अपना आपा खो बैठता है और पागलों की तरह हंसने लगता है और क्वीन को गले लगाकर कहता है कि मेरी तारीफ़ करो क्वीन, मैंने सारी विचेस को ख़त्म कर दिया और वो ज़ोर ज़ोर से हंसने लगता है।
दोस्तों, ये एम्परर किसी डॉगी की तरह क्यों हाँफ रहा है?
तभी क्वीन एम्परर को कहती है कि अब तुम्हें बहुत कुछ कर लिया है, अब तुम मर सकते हो। और वो ये सब एक मैजिक की मदद से करती है, जो कि होता है एक लव मैजिक। और इस सीन से हमें पता चलता है कि क्वीन भी एक विच होती है और वो भी लव मैजिक जानती है।
सच में भाई, इतने टर्न और ट्विस्ट तो अब्बास मस्तान की मूवियों में भी नहीं होते जितने इस एनीमे में है।
बैक टू द स्टोरी उसके बाद एम्परर क्वीन के कहे मुताबिक कैसल से कूद जाता है और ये सब देखकर वो सोल्जर हेडक्वार्टर में इन्फॉर्म करने लगते हैं। पर तभी क्वीन अपने मैजिक से उन सभी को अपने कंट्रोल में करके हेडक्वार्टर में ये बताने को कहती है कि एम्परर जो था वो अपने पैर स्लिप होने की वजह से गिर के मर गया और वो सोल्जर ऐसा ही करते हैं और तभी क्वीन के पीछे एक बंदा आता है और वो और कोई नहीं, नेशनल इंटेलिजेंस एजेंसी का डायरेक्टर होता है। तभी क्वीन कहती है कि क्या तुम मुझे कुछ कहना चाहते हो? क्या मैं एम्परर को मार नहीं सकती? उसके बाद डायरेक्टर कहता है कि क्यों नहीं योर मैजेस्टी, आप कुछ भी कर सकती हैं। अब हम इसे डायरेक्टर कहेंगे क्योंकि जो पहले का डायरेक्टर था वो अब मर चुका है। तब क्वीन एक सीक्रेट शेयर करती है कि उसका मैजिक सिर्फ़ लड़कों के ऊपर ही काम करता है और विच जो थी वो एक बहुत ही बड़ा थ्रेट थी क्वीन के लिए। उसके बाद वो अपना नाम रिवील करती है और उसका नाम होता है डॉर्थिया, जो मल्टीपल पैरेलल यूनिवर्स को ट्रैवल करके इस वर्ल्ड में आई होती है, जिसका मकसद है एक बंदे को रिवाइव करना। और उसके बाद हमें उसी बंदे की तस्वीर दिखाई जाती है जो एडोनिस की तरह ही लग रहा होता है, पर उसके बाल अलग थे। पर उन्हीं पिक्चर्स के बीच एक एस रैंक पेन भी होता है जो एडोनिस के पास है, पर इसका कलर थोड़ा डिफरेंट है। उसके बाद हमें एडोनिस का सीन दिखाया जाता है जो किसी को छोड़ने के मूड में नहीं होता और सब कुछ चुन चुन के मार रहा होता है।
वो भी बहुत बुरी तरह से, और ये सब देखकर डोरोको उसे रुकने को कहती है। और गाइस मुझे एक डाउट है कि क्या डोरोको की मॉम डॉर्थिया है, क्योंकि दोनों के पास सेम मैजिक है और दोनों का लुक भी सेम है। साथ ही साथ दोनों का नाम भी मैच होता है थोड़ा थोड़ा। तो आप लोग comment करके बता सकते हैं कि क्या सच है। Again back to the story, जब डोरोको एडोनिस को रुकने को कहती है तभी एडोनिस बहुत तेजी से डोरोको के सामने पहुंचकर कहता है कि अगर तुम्हें फिर से मरना है तो तुम मुझे रोकने की कोशिश कर सकती हो। पर डोरोको डर की वजह से कुछ नहीं कर पाती और एडोनिस फिर से सबको मारने लगता है और उस मरे हुए डायरेक्टर के सर को उठाकर उसके फेस को फाड़कर अपने ऊपर चिपका लेता है और मैजिक से उसकी वॉइस भी कॉपी कर लेता है और हेडक्वार्टर में कॉल करके बताता है कि विचेस का सफाया हो चुका है और हमारे सारे सोल्जर्स मर चुके हैं और मैं ही जिंदा बचा हुआ हूँ। वो रिक्वेस्ट करता है कि वो लोग पोर्टल फिर से खोल दें और इतना कहते ही वो कॉल कट कर देता है और डायरेक्टर के लगे हुए फेस को भी दूर फेंक देता है। अब वो डोरोको की तरफ जाता है और सबने साथ चलने को कहता है। डोरोको जो बहुत ही गुस्से में होती है वो एडोनिस को खींच के एक थप्पड़ मारती है और तभी वहाँ पर वो टेलीपोर्टेशन चालू हो जाता है। अब वो जहाँ पर टेलीपोर्ट होते हैं वहीं पर सारे सोल्जर्स गन्स लेकर रेडी थे, क्योंकि उन्हें पता चल चुका होता है कि जो कॉल पर था वो डायरेक्टर नहीं एडोनिस था। सारे सोल्जर्स उन पर अंधाधुंध फायरिंग करने लगते हैं। पर उसी वक्त एक शॉकिंग चीज़ होती है, एडोनिस जो होता है वो वहाँ पर टेलीपोर्ट ही नहीं हुआ होता। उसने अपने मैजिक से टेलीपोर्टेशन पॉइंट को ही बदल दिया है और कहीं और ही टेलीपोर्ट हो चुका है। अब हमें डोरोको और एडोनिस का सीन दिखाया जाता है जो लोग एक रेगिस्तान में होते हैं। तब एडोनिस कहता है कि मैं पिछली बार बहुत ही केयरलेस था, पर इस बार मैं पूरी तैयारी के साथ जाऊंगा। तभी डोरोको एडोनिस को सुनाने लगती है कि मुझे लगता है कि एडोनिस एक ब्रिज की तरह काम करेगा और ह्यूमंस और विचेस के बीच पीस कायम करेगा, पर तुम ऐसे नहीं हो।
तुम बहुत गंदे हो एडोनिस।
एडोनिस डोरोको का कॉलर पकड़ लेता है और कहता है कि ये क्या तुम उन ह्यूमंस के साथ पीस कायम करना चाहती हो जिन्होंने तुम्हारी पूरी कम्युनिटी को खत्म कर दिया। इतना कहकर वो वहां से चले जाता है। तभी डोरोको उस पर जंप करके एडोनिस के ऊपर आ जाती है और कहती है कि क्लोए ये सब नहीं चाहती थी। अब ये सीन देखकर कोई भी कुछ नहीं कहेगा, क्या मतलब सीन गलत है, पर बातें तो सीरियस हो रही हैं। तभी हमें एक बाइकर गैंग दिखती है जो उन दोनों को देखकर बहुत ही गलत सोचने लगते हैं और उसके बाद हमें मॉर्निंग का सीन दिखाया जाता है जहां एडोनिस की आंखें खुलती हैं और वो डोरोको की चिंता करने लगता है, पर वहीं बाइकर गैंग का लीडर बैठा होता है और एडोनिस को अल्कोहल ऑफर करता है, पर एडोनिस कहता है कि वो ये सब नहीं पीता।
एडोनिस को डोरोको की चिंता होती है।
वो डोरोको के बारे में पूछने लगता है और वो लीडर एडोनिस को अपने पीछे आने को कहता है और वहाँ से चले जाता है। पर एडोनिस जब वहाँ से बाहर आता है तो वो वहाँ का सीन देखकर शॉक हो जाता है, क्योंकि वो जगह एक खंडर की तरह थी जहाँ पर रीडा किंगडम से भागे हुए स्लेव रहते थे। और तभी वो एक भीड़ को देखता है जो लोग एक जगह पर खड़े होकर कुछ देख रहे होते हैं। और फिर जब एडोनिस आगे जाता है तो उसे डोरोको की चीखने की आवाज़ सुनाई देती है। वो कह रही होती है कि मैं ये सब नहीं कर सकती। ये सुनकर एडोनिस का दिमाग खराब हो जाता है और वो गलत सोचने लगता है। पर जैसे ही वो आगे जाता है तो देखता है कि डोरोको मस्त से बाइक राइड कर रही होती है, पर उससे वो बाइक हैंडल नहीं हो रही होती। जब डोरोको एडोनिस को देखती है कि वो ठीक हालत में है तो वो एडोनिस के पास आ जाती है और उसे दो पुतले गिफ्ट करती है। पर हमारा एडोनिस सख्त लौंडा है, वो दोनों पुतलों को फेंक देता है। तभी लीडर कहता है कि हम लोग पार्टी करेंगे। उसके बाद रात का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर सब लोग खुश होते हैं और एंजॉय कर रहे होते हैं और हमारी डोरोको ड्रिंक सर्व कर रही होती है।
तभी कुछ लोग डोरोको के पास आते हैं और पूछते हैं कि क्या एडोनिस तुम्हारा बॉयफ्रेंड है? तब डोरोको कहती है कि वो नहीं, वो बस मेरा दोस्त है। उसके बाद एकदम से सब लोग बेहोश हो जाते हैं और ये सब काम एडोनिस ने किया होता है। अब वो डोरोको से कहता है कि मुझे तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है, अब मैं सब कुछ अकेले करूंगा, क्योंकि तुम इन लोगों के बीच घुल मिल सकती हो, पर मैं नहीं। और फिर एडोनिस वहाँ से चले जाता है।
भाई लोग, एडोनिस एक नंबर का इंट्रोवर्ट लड़का लगता है। आप लोग क्या सोचते हैं, comment करें।
अब हम सुबह का सीन देखते हैं जहाँ पर लीडर कहता है कि तुम्हारा बॉयफ्रेंड तुम्हें छोड़कर चला गया। तब डोरोको कहती है कि वो मेरा बॉयफ्रेंड नहीं है और लीडर कहता है कि विच का अप्रेंटिस एडोनिस। तभी डोरोको हैरान हो जाती है और कहती है कि वो उस बंदे को नहीं जानता। तभी लीडर बताता है कि मैं बहुत पहले बस मरने ही वाला था, पर तभी आइस विच और उसके अप्रेंटिस ने मुझे बचाया था, पर क्लोए के मरने के बाद उसने अपना पाथ चेंज करके रिवेंज की तरफ कर लिया है। अब तुम क्या करना चाहती हो? तब डोरोको कहती है कि मैंने अपना सब कुछ खो दिया, अब मैं एडोनिस को नहीं खो सकती। उसके बाद डोरोको बाइक लेके एडोनिस की तरफ निकल जाता है और एडोनिस डोरोको को देखकर शॉक हो जाता है और कहता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो? तब डोरोको कहती है कि मैं तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ूंगी, और वो बाइक नहीं रोक पाती और सीधे ही चले जाती है।
भाई कहाँ से आएगी बाइक चलानी, देखा नहीं था कैसे चला रही थी ये बाइक। यहाँ
एडोनिस उसके पीछे भागने लगता है। दूसरी तरफ हमें लीडर को देखते हैं और ये देख लीडर कहता है कि तुम कभी इसे मत रुलाना, विच के बिलव्ड वन। उसके बाद हम रेडियो एम्पायर का सीन देखते हैं जहाँ पर सब लोग जश्न मना रहे थे विचेस के खत्म होने की खुशी में, और कुछ ही देर बाद न्यू एम्पायर की अनाउंसमेंट होती है और हमें देखने को मिलता है कि न्यू एम्पायर और कोई नहीं हमारी क्वीन डॉर्था है। उसके बाद डॉर्था अपने मैजिक का यूज करती है और सारे लड़कों को अपने पीछे पागल कर देती है। उसके बाद हमें कहीं अलग जगह पर कुछ मॉन्क्स जैसे लोगों को दिखाया जाता है जो लोग कहते हैं कि फाइनली एक विच ह्यूमंस के ऊपर राज करने लगी है। सच में ये बहुत ही साइको विच है, इसने अपने ही लोगों को ह्यूमंस का इस्तेमाल करके मरवा दिया और ये अब खुद ह्यूमंस के ऊपर राज कर रही है। उसके बाद हमें डायरेक्टर का सीन दिखाया जाता है जो एडोनिस को ढूंढने के लिए बहुत सारे हाथों को समन करके फैला देता है। और फिर हम एडोनिस और डोरोको को भी देखते हैं जो बाइक पर बैठकर बातें करते हुए जा रहे होते हैं और कुछ ही देर बाद वो लोग सैंडलैंड नामक जगह पर पहुंच जाते हैं जो कि पूरी तरह से खाली था। अब वो लोग वहीं पर घूमने लगते हैं और एक पुलिस स्टेशन के पास आ जाते हैं जहाँ पर कोई नहीं था। वहीं चलते चलते वो दोनों प्रिजन में चले जाते हैं जहाँ पर एक आदमी गाना गा रहा था। एडोनिस उस बंदे को बुलाने की ट्राई करता है पर वो नहीं सुनता और उसके बाद डोरोको जोर से चिल्लाकर उस बंदे को बुलाती है और वो बंदा घबराते हुए धड़ाम से नीचे गिर जाता है और उन दोनों की तरफ हैरानी से देखते हुए कहता है कि तुम लोग यहाँ पर क्या कर रहे हो, ये जगह तो पूरी खाली है। और फिर डोरोको कहती है कि आप इस जगह पर क्या कर रहे हो, और वो प्रिजनर कहता है कि ऑब्वियसली मैं एक प्रिजनर हूँ और मैं यहीं रहता हूँ। उसके बाद एडोनिस दूसरी सिटी का रास्ता पूछता है और डोरोको को लेकर चला जाता है। बाहर आने के बाद डोरोको पूछती है कि क्या तुम ऐसा ही बिहेव करते रहोगे, एटलीस्ट हमें उनसे खाना पानी के पीने के बारे में पूछ लेना चाहिए था। पर एडोनिस कहता है कि वो अपनी मर्जी से वहाँ बैठा हुआ है और वो प्रिजन में भी लॉक नहीं था और उसकी वाइफ भी मरी हुई है और अगर हम वहीं रहते तो उसकी पीसफुल लाइफ डिस्टर्ब हो जाती, और सच में ऐसा ही होता है। उसके बाद दोनों दूसरी सिटी की तरफ निकल जाते हैं। अब हमें उन दोनों को मामूटा सिटी में दिखाया जाता है जहाँ पर कोई नहीं था, पर आगे बढ़ते हुए उन्हें एक लड़की दिखती है जो काफी खराब हालत में थी। उसे देखकर डोरोको उसकी मदद करने के लिए जाती है।
वो लड़की डोरोको को स्कैन करती है और उसके ऊपर हमला कर देती है, क्योंकि वो कोई ह्यूमन नहीं, एक रोबोट है। पर तभी अडोनिस उस लड़की को शूट करके मार देता है और डोरोको की जान बचा लेता है। उसके बाद उन लोगों को साइड के होटल से साउंड आने लगती है। एडोनिस डोरोको को बाहर छोड़कर चेक करने के लिए चला जाता है, पर डोरोको भी उसके पीछे पीछे अंदर चले जाती है। उसके बाद वो दोनों उसी रूम में चले जाते हैं, जहाँ पर एक इंसान मरा पड़ा है और वहाँ पे कई सारी डॉल हैं जो सड़ चुकी हैं। एडोनिस के हाथों में देखता है कि वहाँ पर एक बारकोड स्कैनर है, जिसमें रीडिया लिखा हुआ है, जिसका मतलब वो सारी डॉल्स रीडिया एम्पायर में ही बनाई गई थी। उसके बाद वो डॉल्स अडोनिस की तरफ़ देखकर कहती हैं कि हमें फ्री कर दो। उसके बाद अडोनिस एक एक करके वहाँ पर जितनी भी डॉल्स थी सबको खत्म कर देता है। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हम दो लड़कियों को देखते हैं जो रीडिया एम्पायर की तरफ़ बढ़ रहे होते हैं और वो बॉर्डर के सारे सोल्जर्स को मार देते हैं।